Hello student, good morning, good morning all of you. कैसे हैं? उम्मीद है कि अच्छे होंगे। तो स्टूडेंट, हमने कल पूरा क्लियर आपको कराया स्टेप बाय स्टेप। जो संज्ञा था, संज्ञा को स्टेप बाय स्टेप हमने खत्म किया और जितने संज्ञा थे, संज्ञा के जितने भेद थे, संज्ञा को कैसे हम भाववाचक संज्ञा बनाएंगे, जातिवाचक से भाववाचक कैसे बनाएंगे, पूरा उसको एक्सप्लेन करके स्टेप बाय स्टेप हमने आपको समझाया और बताया। उम्मीद है वो वीडियो आप देखे होंगे और देखने के बाद पुनः आप सर्वनाम पढ़ने आए होंगे, क्योंकि यह एक स्टेप बाय स्टेप जब पढ़ेंगे तो आप आसानी से समझ में आपको आएगा। तो आइए अब हम एक नई वीडियो लेकर के आया हूँ, एक नए चैप्टर के साथ, एक नए पॉइंट के साथ मैं आया हूँ, जिसका नाम है सर्वनाम। सर्वनाम का अर्थ ही होता है संज्ञा का स्थान, यानी जो संज्ञा का स्थान होता है, संज्ञा के स्थान पर जो शब्द प्रयोग किए जाते हैं उन्हीं को हम क्या कहते हैं, सर्वनाम कहते हैं। तो स्टूडेंट, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो रेड बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और एक भी वीडियो मिस ना हो। तो बिना वीडियो मिस किए हुए आप कंटिन्यू वीडियो देखते रहिए और नोट्स बनाते रहिए ताकि रिवीजन करने में बहुत ही आसानी हो। तो आइए अब हम सर्वनाम के बारे में पढ़ते हैं। सर्वनाम होता क्या है? तो सर्वनाम के बारे में पढ़ते हैं, दिया है परिभाषा। सबसे पहले परिभाषा में पढ़ते हैं, परिभाषा होता क्या है। संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्द को ही हम सर्वनाम कहते हैं। यानी जो संज्ञा शब्द होता है, संज्ञा के स्थान पर जो हम प्रयोग करते हैं उसी को हम क्या कहते हैं, सर्वनाम कहते हैं। तो यहाँ ध्यान देने योग्य बातें यह है कि जैसे मोहन खाता है, मोहन जाता है, मोहन सोता है, मोहन पढ़ता है, मोहन दौड़ता है, मोहन खेलता है। यहाँ देख रहे हैं बार बार मोहन शब्द आ रहा है, बार बार मोहन शब्द आ रहा है। तो मोहन शब्द को बार बार पढ़ने से मन में इरिटेशन उत्पन्न हो जाता है। बार बार मोहन आ रहा है, बार बार मोहन आ रहा है। तो जब बार बार मोहन शब्द को पढ़ने से इरिटेशन उत्पन्न हो जा रहा मन में, तो उसके स्थान पर प्रयोग किया जाता है क्या, सर्वनाम। जब बार बार मोहन शब्द को पढ़ने से इरिटेशन उत्पन्न हो जाता है तो फिर दबंग का एक डायलॉग याद आ गया। तो फिर चलिए अब हम इसमें देखते हैं, यहाँ दिया हुआ है जो आपका सर्वनाम होता है वो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किया जाता है। तो बार बार जब मोहन आ रहा है तो मोहन के स्थान पर से मोहन सो रहा है, एक बार निर्देशित कर देंगे कि मोहन को ही किया जा रहा है। तो मोहन सो रहा है, वह जागता है, वह दौड़ता है, वह खाता है। तो बार जब मोहन के जगह पर आप देख रहे हैं, मोहन के जगह पर आप क्या आ जा रहा है, वह आ जा रहा है, यह आ जाता है। तो यही होते हैं आपके क्या, सर्वनाम। एक बार मोहन को इंगित कर देना, उसके बाद उसके स्थान पर सर्वनाम को उपयोग कर देना है, ताकि वह जो वाक्य है एक सुसंगठित बन जाए, अलंकृत हो जाए। तो इसके लिए आपको सर्वनाम का प्रयोग करना होता है। तो और आगे हम पढ़ेंगे, दिया पुनरुक्ति। पुनरुक्ति, पुनरुक्ति मतलब होता है दोहराव, पुनरुक्ति मतलब होता है दोहराव। तो पुनरुक्ति का अर्थ होता है दोहराव को दूर करने के लिए हम सर्वनाम का प्रयोग किया जाता है। यानी पुनरुक्ति को दूर करने के लिए, दोहराव को खत्म करने के लिए ही किसका प्रयोग किया जाता है, सर्वनाम का। जैसे देखिए दिया है मोहन खाता है, मोहन सोता है। यहाँ देख रहे हैं, एक बार मोहन आ गया, दो बार मोहन आ गया। जब दोबारा आपका मोहन आ गया तो बार बार अगर वाक्य बनाएंगे तो ऐसे बार बार मोहन आएगा, और जब बार बार मोहन आएगा तो आपके मन में एक इरिटेशन उत्पन्न होगा उसके प्रति। तो मोहन शब्द की जगह पर ही सर्वनाम प्रयोग किया जाएगा। कैसे लिखा जाएगा? मोहन खाता है, वह सोता है। आप देख रहे हैं कि यहाँ वह आ गया, किसके जगह? मोहन के जगह पर क्या आ गया? वह आ गया। जब मोहन के जगह पर वह शब्द आ गया तो यह क्या है आपका? यही, इसी को हम कहते हैं सर्वनाम। इसी को क्या कहते हैं? सर्वनाम। और ये जो मोहन है इसी को क्या कहते हैं हम? इसको कहते हैं संज्ञा। इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे, सर्व संज्ञा और सर्वनाम। जब तक आप संज्ञा नहीं पढ़ेंगे, पढ़ेंगे तब तक आप सर्वनाम को नहीं पढ़ सकते हैं, क्योंकि इसमें बार बार आपको कंफ्यूजन होगा। तो कंफ्यूजन को दूर करने के लिए सबसे पहले संज्ञा वाली वीडियो देखिए, उसके बाद आप सर्वनाम देख लीजिए। आई बटन पर क्लिक करके भी आप जाकर के पूरा प्लेलिस्ट देख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जाकर के आप पूरा प्लेलिस्ट देख सकते हैं। अब आप देखें, जैसे मैं आ गया, हम आ गया, तुम आ गया, तू आ गया, यह आ गया, आप आ गया, कौन आ गया, कोई आ गया, वह आ गया, ये सब क्या होते हैं? ये सब सर्वनाम होते हैं। यही शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं। ये शब्द आपके क्या होते हैं? सर्वनाम होते हैं। तो इन्हीं को हमको सर्वनाम के जो चैप्टर है, ये पॉइंट ऑफ व्यू है, इसमें हमको पढ़ना है सर्वनाम के जो ये पॉइंट दिया, मैं, हम, तुम, तू, यह, आप, कौन, कोई, वह आदि के बारे में। अब हम अगला पॉइंट में देखेंगे सर्वनाम के भेद। सर्वनाम के कितने भेद होते हैं इसके बारे में हमको देखना है। तो सर्वनाम के मुख्यतः छह भेद होते हैं। यह संज्ञा के तीन होते थे मुख्यतः। जो संज्ञा के थे, जो संज्ञा के भेद थे संज्ञा के, वो मुख्यतः कितने थे? मुख्यतः आपके तीन थे। कुल कितने थे? कुल आपके पांच थे। लेकिन यहां जब आप देखेंगे तो सर्वनाम के कुल होते हैं छह भेद। सर्वनाम कुल कितने भेद होते हैं? छह भेद होते हैं। तो छह भेद में सबसे पहले पहला नंबर हम देखेंगे, दिया है पुरुषवाचक सर्वनाम। यहाँ पुरुषवाचक सर्वनाम यानी उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। फिर आगे दिया निश्चय, यानी कोई भी सामान, कोई वस्तु रहेगी वो निश्चितता का बोध कराएगा, ये निश्चयवाचक सर्वनाम हो गया। अनिश्चय, कोई वस्तु रहेगा उसे अनिश्चित का बोध कराएगा, जैसे गिलास में कुछ पानी है, यहाँ देखिए कुछ का बोध करा रहा है, अनिश्चित है तो यहाँ अनिश्चित का बोध कराएगा। या दरवाजे के बाहर कोई खड़ा है तो यहाँ अनिश्चित का बोध कराएगा, कौन खड़ा है कोई पता नहीं है। आगे दिया संबंधवाचक, यानी इसका संबंध, कर्ता का संबंध किससे है ये संबंध बताएगा आपका। निजवाचक सर्वनाम ये निश्चितता का बोध कराएगा। और प्रश्नवाचक सर्वनाम जो होता है वो प्रश्नवाचक यानी इंट्रोगेटिव सेंटेंस जिसको बोलते हैं, वह प्रश्नवाचक यानी कैसे, मान लीजिए आपने किसी से प्रश्न किया, यह क्या है, यह क्या है मतलब क्या जब आ गया तो यह प्रश्नवाचक सर्वनाम बन गया। तो ये प्रश्नवाचक के बारे में बोध कराता है। तो इन सभी सर्वनाम के बारे में हमको पूरा डीपली पढ़ना है। छह प्रकार के सर्वनाम होते हैं, इन्हें पूरा पढ़ना है। तो उम्मीद है कि आपको उस सर्वनाम का जो छोटा सा इंट्रोडक्शन है ये आपको समझ में आ गया होगा पूरा विस्तार पूर्वक। अगर किसी प्रकार की इसमें समस्या होती है तो आप कमेंट बॉक्स में उस समस्या को लिखें, उसका जल्द से जल्द निदान किया जाएगा। तो चलिए अगले स्लाइड में पढ़ते हैं। स्लाइड में अब देखेंगे सर्वनाम के जो अलग अलग भेद के बारे में हम आपको बताए हैं, उनके भेद को हम अलग अलग भागों में और डिवाइड करेंगे और उसके बाद फिर उसका क्या एग्जाम्पल है, क्या परिभाषा है, कैसे इसकी पहचान करते हैं, ये सारा चीज आपको बताएंगे। तो आगे देखिए, पुरुषवाचक जो सर्वनाम दिया हुआ है, ये पुरुषवाचक जो सर्वनाम दिया है, तो पुरुषवाचक जो सर्वनाम होता है वो कौन कौन होता है? तो पुरुषवाचक सर्वनाम में तीन होते हैं, यानी पुरुषवाचक सर्वनाम के तीन भेद होते हैं। एक आपका होता है क्या, उत्तम पुरुषवाचक, उसको मध्यम पुरुषवाचक और अन्य पुरुषवाचक। तो उत्तम पुरुषवाचक, दूसरा मध्यम पुरुषवाचक और तीसरा अन्य पुरुषवाचक। तो इन तीनों के बारे में हमको पढ़ना है। तो जो उत्तम पुरुषवाचक होता है स्वयं के लिए करते हैं, स्वयं के लिए जो करते हैं वो उत्तम पुरुषवाचक होता है। जैसे मैं, हम, जब हम मैं और हम का प्रयोग किया स्वयं के लिए करेंगे, और जब वक्ता स्वयं के लिए करेगा तो ये आपका होगा उत्तम पुरुष, यानी जो खुद बोलता है वो उत्तम पुरुष, क्योंकि स्वयं के लिए कर रहा, मैं और हम स्वयं के लिए करते हैं उत्तम पुरुष। और जब हम मध्यम पुरुष करेंगे तो मध्यम पुरुष के लिए तू और तुम का प्रयोग होता है, यानी मध्यम पुरुष जो होता है वो तू और तुम के लिए प्रयोग होता है। तो दूसरे व्यक्ति के लिए जब हम प्रयोग करेंगे तो वो आपका मध्यम पुरुष होगा। जैसे मोहन को बोल दिया गया तुम यहां जाओ या तुम ये काम करो बोल दिया गया, तो वहां क्या है, वो सेकंड पर्सन को बोला जा रहा है, यानी मध्यम पुरुष को बोला जा रहा है। और उसके बाद अगला है अन्य पुरुष। तो अन्य पुरुष मतलब दो व्यक्ति तीसरे व्यक्ति के बारे, बारे में बात कर रहे हैं। दो व्यक्ति यानी सोहन से बात कर रहे हैं मोहन, और वह किसके, राम के बारे में बात कर रहा है। यानी राम पढ़ने में तेज है तो अकेला व्यक्ति बात नहीं कर रहा है, वह किसी न किसी पर्सन से बात कर रहा है और वो किसके बारे में, तीसरे के बारे में बात कर रहा है। तो वही आपका अन्य पुरुष था। आप हो गया, वह हो गया, यह हो गया, वे हो गया, ये आपके होते हैं अन्य पुरुष सर्वनाम। अब कभी यह नहीं कोई कहेगा कि मैं गधा हूं या मैं बंदर हूं, तो दूसरे के लिए प्रयोग क्या होता है, तुम बंदर हो, तुम मूर्ख हो, समझ में आया? तो ऐसे प्रयोग किया जाता है। जो उत्तम पुरुष होता है वो क्या होता है, स्वयं के लिए, मध्यम पुरुष जिससे बातें कर रहे हैं उसके लिए, और अन्य पुरुष तीसरे व्यक्ति के लिए। दो व्यक्ति आपस में बात कर रहे हैं, तीसरे व्यक्ति के लिए बात कर रहे हैं, वो आपका अन्य पुरुष होता है। तो आप अच्छे तरह से इन तीनों के बारे में समझ गए हो। उत्तम पुरुष वक्ता स्वयं के लिए, मध्यम पुरुष वक्ता श्रोता को जब बोलता है तो वो मध्यम पुरुष, और जो अन्य पुरुष होता है वह किसी दो व्यक्ति किसी और के बारे में बात करते हैं वो अन्य पुरुष होता है।
अब आपका यहाँ दिया है पुरुषवाचक सर्वनाम का क्या परिभाषा होता है। जो पुरुषवाचक सर्वनाम होते हैं उनकी क्या परिभाषा होते हैं। तो आप देखेंगे पुरुषवाचक सर्वनाम मतलब वक्ता लेखक, वक्ता मतलब स्वयं, लेखक मतलब स्वयं, यानी जो वक्ता होता है लेखक स्वयं के लिए अथवा श्रोता पाठक के लिए करता है, वह आपका क्या होता है, पुरुषवाचक सर्वनाम होता है। यानी इसमें स्वयं के लिए होगा, श्रोता के लिए होगा और पाठक के लिए होगा। तो यहाँ देखेंगे स्वयं, स्वयं के लिए मैं हो गया, श्रोता मतलब आप लोग सुन रहे हैं, आप लोग श्रोता हो गए, और पाठक के लिए, पाठक मतलब जो अब जिस चीज को दो व्यक्ति आपस में बात कर रहे हैं और तीसरा व्यक्ति के लिए कहा जा रहा है वो आपका हो जाएगा पाठक हो जाएगा, यानी तीसरा व्यक्ति हो जाएगा, थर्ड पर्सन हो जाएगा। तो यहाँ क्या हो रहा है, इसमें जो पुरुषवाचक सर्वनाम होता है उसमें तीनों के बारे में बात किया जाता है। किसके किसके, स्वयं के बारे में बात किया जाता है, श्रोता के बारे में बात किया जाता है और पाठक के बारे में बात किया जाता है। यानी फर्स्ट पर्सन, सेकेंड पर्सन और थर्ड पर्सन के बारे में बात किया जाता है। आगे आप देखेंगे इसके एग्जाम्पल क्या क्या हो सकते हैं। तो देखेंगे मैं, हम, तुम, यह, वह, वे आदि। ये जो आपके फर्स्ट पर्सन के यानी जो पुरुषवाचक सर्वनाम होते हैं उसमें जो होता है एग्जाम्पल, मैं होता है, हम होता है, तुम, यह, वह, वे आदि। जिस वाक्य में यह आ जाए तो आप पहचान कर लेंगे क्या है, पुरुषवाचक सर्वनाम है। तो आइए पुरुषवाचक सर्वनाम आप अच्छे से समझ चुके हैं। अब हम पढ़ रहे हैं निश्चयवाचक सर्वनाम। निश्चयवाचक जो सर्वनाम होता है वह आपका बोध कराता है किसी निश्चित चीज का, जो निश्चय पूर्वक संकेत करे, यानी वह निश्चय पूर्वक संकेत करता है, किसी चीज का निश्चय पूर्वक संकेत करता है। तो जैसे यह जा रहा है, एग्जाम्पल हम देखेंगे, यह जा रहा है मतलब एग्जैक्ट बोध कराएगा कि यह जा रहा है, यहाँ मोहन यहाँ से जा रहा है, तो यहाँ से निकल चुका है, तो एग्जैक्ट बोध रहा है वो यहाँ से जा रहा है। हम सभी घूमने जा रहे हैं, ये क्लियर हो रहा है कि हम सभी क्या कर रहे हैं, घूमने जा रहे हैं, पिकनिक मनाने जा रहे हैं, या फिर हम कहीं टूर पर जा रहे हैं, या किसी पर्यटन स्थल घूमने जा रहे हैं, या आगरा का ताजमहल देखने जा रहे हैं। तो ये एग्जैक्ट पता चल रहा है कि हम जा रहे हैं, घूमने जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ किसी न किसी व्यक्ति वस्तु का ये कंप्लीट बोध होगा कि यह कौन सा है, इसके बारे में कंप्लीट बोध होता है। तो आगे आप देखेंगे अनिश्चित वाचक सर्वनाम। अनिश्चित वाचक सर्वनाम क्या होता है, आप यहाँ तक समझ गए होंगे। अब अनिश्चित वाचक के बारे में बताते हैं। अनिश्चित वाचक जो सर्वनाम होते हैं वह वे सर्वनाम होते हैं जो अनिश्चित का बोध कराते हैं। अनिश्चित मतलब वो आपका किसी भी प्रकार का क्लियर नहीं होगा कि ये क्या हो रहा है। जैसे आप देखेंगे, जिससे किसी निश्चित व्यक्ति अथवा वस्तु का बोध ना हो वह आपका होता है अनिश्चयवाचक सर्वनाम। इसमें किसी व्यक्ति वस्तु का निश्चित होने का बोध नहीं होगा। जैसे दरवाजे पर कौन खड़ा है, दरवाजे पर कौन खड़ा है, यहाँ क्या होगा, यहाँ अनिश्चित हो रहा है, दरवाजे पर कौन खड़ा है, तो यहाँ क्या हो रहा है, कौन खड़ा है, यह कोई क्लियर नहीं है।
उसके बाद कोई आ रहा है, कोई आ रहा है, पूछा जा रहा कोई आ रहा है, लेकिन पता नहीं है कौन आ रहा है। वहां कौन है, वहां कौन है, वहां कौन बैठा है, वहां कौन बैठा है, तो क्या बोध रहा है, यहाँ आपका बोध रहा है कौन बैठा है, यह क्लियर नहीं है। किसी का फोन आ रहा है, देखा गया तो किसी का क्या हो रहा है, फोन आ रहा है, लेकिन यह निश्चित नहीं किसका फोन आ रहा है। जेब में है, जेब में जब निकालेंगे तब तो चेक करेंगे किसका आ रहा है, तो यहाँ निश्चित का बोध नहीं हो रहा है। तो यहाँ आपका जो है अनिश्चयवाचक, यानी जिस भी व्यक्ति वस्तु का निश्चय का बोध ना हो वही आपका अनिश्चयवाचक सर्वनाम होता है। तो उम्मीद है कि यहाँ तक आपको ये स्लाइड पूरा समझ में आ गया होगा। अगर यह स्लाइड आपको समझ में न आया हो तो आप पुनः कमेंट करें, इसको पुनः आपको समझाया जाएगा, किसी प्रकार की आपको समस्या नहीं होने देंगे। और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो मेरी गारंटी है कि आपको हर पॉइंट, हर जो दिया हुआ वीडियो आपको बहुत आसान तरीके से समझ में आएगा। आप तुरंत कमेंट करेंगे, सर मुझे समझ में आ रहा प्रत्येक पॉइंट और प्रत्येक लाइन समझ में आ रहा है। बस आप सब्सक्राइब कीजिए तो आप कंटिन्यू वीडियो पाते रहेंगे। तो अगले स्लाइड में हम देखते हैं, स्लाइड में दिया हुआ है सर्वनाम का जो चौथा भाग होता है, यानी चौथे भाग में आपका संबंधवाचक जो सर्वनाम होता है। तो संबंधवाचक जो सर्वनाम होता है यह किसी न किसी वाक्य को जोड़ने का काम करता है। जो संबंधवाचक जो सर्वनाम होता है वह किसी न किसी दो वाक्य को एक साथ जोड़ने का काम करता है, वही आपका संबंधवाचक सर्वनाम होता है। तो आप देखेंगे दिया परस्पर एक दूसरे के मध्य संबंध बताने वाले शब्द क्या होते हैं, संबंधवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। तो यहाँ देखिए एक दूसरे के मध्य, जैसे यहाँ देखेंगे जैसे जैसा करोगे वैसा भरोगे, यानी जैसी करनी वैसी भरनी। तो आपका यहाँ जैसा और वैसा आ गया, ये जैसा हो गया और वैसा हो गया। उसके बाद यह जो पढ़ेगा सो बढ़ेगा, यानी जो पढ़ेगा वही बढ़ेगा। तो यहाँ आपका जो आ गया, फिर सो आ गया। फिर जिसकी लाठी उसकी भैंस, यानी जिसकी लाठी उसी की भैंस, जिसका बंदर वही नचावे। तो यहाँ पर क्या हो गया, जिसकी उसकी आपका हो गया क्या, ये संबंधवाचक हो गया। जो सो क्या हो गया, संबंधवाचक हो गया। जैसा वैसा क्या हो गया, संबंधवाचक हो गया। तो यहाँ आप देखेंगे कि क्या कर रहा है, वाक्य क्या कर रहे हैं, ये जोड़ रहे हैं। यानी जब दो वाक्य जो हो रहे हैं, ये दोनों वाक्यों को क्या कर रहे हैं, जोड़ने का काम कर रहे हैं। इसमें भी दोनों वाक्यों को जोड़ने का कार्य कर रहे हैं और इसमें भी जोड़ने का काम कर रहे हैं और इसमें भी जोड़ने का काम कर रहे हैं। तो जैसा करोगे वैसा भरोगे, फिर जो पढ़ेगा सो बढ़ेगा, जिसकी लाठी उसकी भैंस। तो यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ आपका बोध हो रहा है, जो शब्द हैं, दो वाक्य हैं, दो शब्द हैं, उनको जोड़ने का काम हो रहा है। तो जब जोड़ने का काम हो तो आपका क्या हो जाएगा, संबंधवाचक वाक्य हो जाएगा, सर्वनाम हो जाएगा। अब देखेंगे निजवाचक सर्वनाम, अगला दिया है आपका पांचवा नंबर क्या है, निजवाचक सर्वनाम। तो इसमें कह रहा है जहां स्वयं के लिए, यहां ध्यान रखना है, जहां स्वयं के लिए आप, अपना, अपने और आप, ये प्रयोग हो। ध्यान रखिएगा, बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है आपका निजवाचक सर्वनाम में और पुरुषवाचक सर्वनाम में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है।
निजवाचक और पुरुषवाचक सर्वनाम में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है, इसलिए इसको बहुत केयरफुली ध्यान से पढ़िएगा, बहुत ध्यान से पढ़िएगा, क्योंकि यहाँ कह रहा है निजवाचक सर्वनाम में जहां स्वयं अपने आप के लिए, यानी स्वयं के लिए आप अपना, अपने और आप शब्द का प्रयोग होता है, वहां आपका निजवाचक सर्वनाम होता है, यानी स्वयं के लिए प्रयोग होगा। अभी कुछ और एग्जाम्पल हम आपको समझाएंगे। यहाँ दिया मैं अपना काम स्वयं कर रहा हूं, यानी जो अपना काम होगा, कोई भी काम हो वो खुद करना होगा। ये आपका क्या होता है, ये आपका निजवाचक सर्वनाम होता है, यानी जो भी काम होगा, चाहे कोई भी काम हो, वो खुद आप करेंगे, वही आपका होता है क्या, निजवाचक सर्वनाम होता है। वह अपने मामा के घर जा रहा है, वह अपने मामा, खुद के मामा के घर जा रहा है, वह अपने खुद के मामा के घर जा रहा है, वह अपने मामा के घर जा रहा है। यहाँ क्या होगा आपका निजवाचक सर्वनाम होगा। तो यहाँ क्या बोध हो रहा है, यहाँ आपका बोध हो रहा है अपने ही मामा के घर जा रहा है, यानी स्वयं के मामा के घर जा रहा है। तो आपका क्या हो गया, ये आपका निजवाचक सर्वनाम हो गया। अब आपका लास्ट है छठवां नंबर प्रश्नवाचक सर्वनाम। ये आप तो बहुत अच्छी तरह से जानते होंगे, कोई भी प्रश्न आप करते हैं वो आपका प्रश्नवाचक सर्वनाम होता है। तो यहाँ दिया है प्रश्नवाचक, जो वाक्य को प्रश्नवाचक बनाते हैं, यानी जो शब्द वाक्य को प्रश्नवाचक बनाते हैं वही क्या होते हैं, प्रश्नवाचक सर्वनाम होते हैं। यहाँ दिया है एग्जाम्पल में दिया है, क्या आप ब्रश करते हो। यहां पूछ दिया क्या आप ब्रश करते हो, क्या आप ब्रश नहीं करते हैं। तो यहाँ आप क्या आप ब्रश करते हो, अर्थात यहाँ जो क्या आ गया और प्रश्नवाचक चिन्ह लग गया, यही होता है आपका प्रश्नवाचक सर्वनाम। यहाँ पूछ दिया क्या आप ब्रश करते हो, तो ये आपका क्या हो गया, ये भी पूछने वाली बात है, ब्रश नहीं करते हैं। आगे दिया है क्या आप रोज नहाते हैं, ये भी पूछने वाली बात है, क्या आप लोग रोज नहीं नहाते हैं। आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिए क्या आप रोज नहीं नहाते हैं। यहाँ पूछ दिया प्रश्न, यहाँ प्रश्नवाचक में क्या आप रोज नहाते हैं, क्या आप रोज ब्रश करते हैं। तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए रोज ब्रश करते हैं कि नहीं करते हैं, या रोज नहाते हैं कि नहीं नहाते हैं। तो यहाँ क्या हो गया, ये पूछने वाली बात तो है नहीं, लेकिन फिर भी आप कमेंट करेंगे क्या आप रोज नहाते हो, तो ये आपका क्या हो गया प्रश्नवाचक, क्योंकि क्या आ गया और ये क्वेश्चन मार्क आ गया। तो उम्मीद है कि ये भी पूरा स्लाइड आपका सर्वनाम का जितने भेद होते हैं ये आपको पूरा समझ में आ गया होगा। और अगर किसी प्रकार की समस्या तो आप कमेंट बॉक्स में लिखें, उसका सोल्यूशन तुरंत मिल जाएगा। स्टूडेंट अगर आपको प्लेलिस्ट चाहिए तो आई बटन पर क्लिक करेंगे, आई बटन पर क्लिक करेंगे और उसके बाद डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जाकर के आप पूरा प्लेलिस्ट पा सकते हैं, पूरी वीडियो पा सकते हैं। वहां से सभी वीडियो कंटिन्यू करके वॉच कीजिए और अधिक से अधिक शेयर भी कीजिए।
हमारे चैनल का नाम है itonlineeducation, तो इस पर अधिक से अधिक आप क्या कीजिए, शेयर कर दीजिए। और फिर आगे हम अगले स्लाइड में फिर अब आप कंफ्यूज होंगे।
दिया हुआ है कि
अब कंफ्यूज होने का मतलब पुरुषवाचक और निजवाचक में आप कंफ्यूज हो जाएंगे, क्योंकि पुरुषवाचक और निजवाचक को पहचानना, अगर आप पढ़े नहीं है तो पहचानना बहुत कठिन होता है। ये दोनों सेम होते हैं लेकिन कुछ डिफरेंट होता है जिसको आप बहुत बारीकी से पहचान पाएंगे। तो आप इसको ध्यान से देखेंगे, यानी दिया है जैसे आप हैं, खुद को आप ले लीजिए, तो यहाँ देखिए ये पुरुषवाचक हो गया, यानी आप शब्द का कैसे दोनों प्रयोग हुआ। देखिए आप इसमें भी प्रयोग हुआ है और आप यहाँ भी प्रयोग हुआ है, लेकिन ये कैसे हम पहचान करेंगे कि निजवाचक सर्वनाम है या पुरुषवाचक सर्वनाम है। तो आइए हम इसको देखते हैं। दिया हुआ है पुरुषवाचक। पुरुषवाचक का क्या रूल होता है, जहां केवल आप शब्द का प्रयोग श्रोता के लिए होता है, यानी ये जो शब्द का प्रयोग है श्रोता के लिए, जैसे हम बोल रहे हैं तो सुन रहा है, तो सुनने वाले बोलेंगे आप, यानी जो हमारी बातों को सुन रहा है, यानी आप लोग हमारी बातों को सुन रहे हैं तो आप हो गए श्रोता, और आपको बोलेंगे हम आप। जब आप शब्द का आपके लिए, आपके लिए प्रयोग करेंगे तो वह आपका क्या हो जाएगा, यह आपका पुरुषवाचक हो जाएगा। यानी श्रोता के लिए जब हम आप शब्द का प्रयोग करते हैं तो वह क्या हो जाता है, पुरुषवाचक हो जाता है। वहीं पर जहां आप शब्द को प्रयोग अपने के लिए हो, अर्थात स्वयं के लिए हो, यानी यहाँ निजवाचक में क्या होता है, जो आप शब्द का प्रयोग कर रहे हैं वो स्वयं के लिए हो, अपने आप के लिए हो, वह आपका होता है निजवाचक। तो अंतर ध्यान से सुनिएगा, अंतर जो आप शब्द होता है ये पुरुषवाचक में वो श्रोता के लिए किया जाता है, यानी हम वक्ता हैं, हम बोल रहे हैं, तो आपके लिए, आपके लिए अगर प्रयोग करेंगे आप शब्द का तो ये क्या हो जाएगा, पुरुषवाचक सर्वनाम हो जाएगा। और यही आप शब्द का निजवाचक अपने लिए जब करेंगे, जब अपने लिए करेंगे तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये निजवाचक सर्वनाम हो जाएगा। जब हम आप शब्द का प्रयोग अपने लिए करेंगे तो ये आपका निजवाचक हो जाएगा, और जब हम आप शब्द का प्रयोग आपके लिए करेंगे, आपके लिए करेंगे वो आपका हो जाएगा क्या, ये पुरुषवाचक सर्वनाम हो जाएगा। तो आगे आपका दिया हुआ है जैसे मैं यह कार्य अपने आप ही कर लूंगा, यानी मैं कोई भी कार्य है अपने आप कर लूंगा, खुद कर लूंगा, किसी की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, वो आपका होगा निजवाचक सर्वनाम होगा। और यहाँ जो आपका है पुरुषवाचक, वहां यह आदर सूचक मध्यम पुरुष होता है। यहाँ क्या होता है, आदर सूचक होता है, मध्यम पुरुष होता है, क्योंकि यह दूसरे के लिए कहा जाता है, यानी श्रोता के लिए जो हमारी बातों को सुन रहा है उसको आदर देने के लिए आप शब्द का प्रयोग किया जाता है, वो आपका होता है प्रस-, पुरुषवाचक सर्वनाम होता है। तो आप पुरुषवाचक और निजवाचक में कोई कंफ्यूजन नहीं रह गया होगा, उम्मीद है, और आपको पूरा समझ में आ गया होगा डिफरेंस। तो पुरुषवाचक किसके लिए, श्रोता के लिए, आदर के लिए किया जाता है, और निजवाचक जो होता है वो स्वयं के लिए होता है, कोई काम करने के लिए होता है। वे, हम, तुम, ये क्या है आपका, इसमें आप आ गया, वे आ गया, ये आ गया, हम आ गया, तुम आ गया, तो क्या होता है, ये बहुवचन होता है। क्या होता है, बहुवचन होता है। इसी दिया है, किंतु आदर प्रकट करने के लिए हम इनका प्रयोग एक व्यक्ति के लिए भी होता है। आदर प्रकट करने के लिए इनका प्रयोग एक व्यक्ति के लिए होता है। जैसे हमने बोला आप, आप जब यहाँ बोल दिए हैं तो एक व्यक्ति के लिए होगा उसे आदर प्रकट करने के लिए, और यहाँ आपका स्वयं के लिए होगा, और यहाँ आपका श्रोता के लिए होगा। तो आपको दोनों का डिफरेंस समझ में आ गया होगा। अगर स्टूडेंट पूरा कहीं भी इस टॉपिक में, सर्वनाम के टॉपिक में कहीं भी आपको कंफ्यूजन है तो आप तुरंत कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं उसका तुरंत जवाब आपको देने का प्रयास करूंगा। तो अगर स्टूडेंट हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और लोगों तक शेयर करिए ताकि सभी लोग इसका लाभ ले सकें और कंटिन्यू स्टेप बाय स्टेप पढ़ाई करके वो समझ सकें, क्योंकि बहुत सारा जो है इसमें स्टेप बाय स्टेप देने से ही आपको समझ में आएगा। तो चलिए अगले स्लाइड में देखते हैं। तो स्टूडेंट वीडियो को हम यहीं खत्म करते हैं, क्योंकि आपका जो सर्वनाम का पूरा टॉपिक था, पूरा टॉपिक टॉपिक आपका खत्म हो चुका है। अगर आपको किसी प्रकार की समस्या हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और शिक्षा एक ऐसा शेरनी का दूध है जो जितना पिएगा वो उतना ही दहाड़ेगा। शिक्षा एक ऐसा शेरनी का दूध है जो जितना पिएगा वो उतना ही दहाड़ेगा। तो इसलिए मैं एक शिक्षा का अलग जगा रहा हूं। आज दस बच्चे पढ़ रहे हैं, कल दस से सौ बच्चे होंगे, सौ से एक हजार बच्चे होंगे, एक हजार से एक लाख होंगे, करोड़ों में जाएंगे। तो शिक्षा जब तक आप नहीं शिक्षित होंगे, आपका परिवार नहीं शिक्षित होगा, और फिर जब परिवार शिक्षित होगा तो गांव शिक्षित होगा, जब गांव शिक्षित होगा तो फिर आपका शहर, कस्बा, राज्य शिक्षित होगा। तो धीरे धीरे आप प्रयास कीजिए कि सब लोग शिक्षित हो, और जब सब लोग शिक्षित होंगे तभी भारत शिक्षित होगा और भारत का रैंक फिर आगे बढ़ेगा। तो इसलिए प्रयास कीजिए आप लोग अधिक से अधिक जुड़ने का, लोगों को जोड़ने का प्रयास कीजिए इस चैनल पर, ताकि सभी लोग एक अच्छी शिक्षा ग्रहण कर सकें और अधिक से अधिक लोग शिक्षित हो सकें। मैं दिन प्रति नित्य मेहनत कर रहा हूं आपको समझाने का। जो चीजें मैं टॉपिक पढ़ा रहा हूं उस टॉपिक को आपको याद कराने के लिए नए नए ट्रिक बनाने का प्रयास करता रहता हूं, ताकि आपको अगले दिन जो पढ़ाना है वो कॉन्सेप्ट पूरा पूरा क्लियर करना है, किसी प्रकार का कंफ्यूजन ना आपको हो वो क्लियर करना है। तो बहुत मेहनत करके एक वीडियो मैं बनाता हूं, तो आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब कर लें और अधिक से अधिक लोगों को शेयर करें, लोगों को जोड़ने का प्रयास करें। तो आज की वीडियो हम यहीं खत्म करते हैं। Thanks for watching.